नमस्कार दोस्तों, जानेंगे is video में i rinse nasal spray के बारे में। जानेंगे भाई ये किस तरह से यूज किया जाता है, किस तरह से काम करता है, दिन में कितनी बार स्प्रे कर सकते हैं, किन किन एलर्जी या किन किन प्रॉब्लम में काम आता है, सब कुछ जानेंगे, वीडियो पूरा देखिएगा। देखिए i rinse एक ब्रांड आता है जोवेंटस कंपनी का। दोस्तों करीब करीब आपको ये हंड्रेड एम एल की एक बोतल मिलती है, तीन सौ पचास तीन सौ साठ रुपए के आसपास मिलती है। ये दवाई की दुकान पर मिलती है, डॉक्टर की पर्ची से इसका सेल्फ यूज नहीं किया जाता। देखिए अगर कोई बच्चा है सात से आठ साल तक का, वो भी इसका यूज कर सकता है, या इससे बड़ा व्यक्ति है वो भी इसका यूज कर सकता है, यानी एडल्ट पर्सन के अलावा अगर एवरेज बच्चा है वो भी इसका यूज कर सकता है। दोस्तों nasal spray आता है, नेजल के अलावा और कहीं पर भी स्प्रे नहीं किया जाता। आइए जानते हैं डिटेल से। तो देखिए इसके अंदर आता है सोडियम क्लोराइड 0.9% वेट बाई वॉल्यूम। दोस्तों सोडियम क्लोराइड एक प्यूरिफाइड नमक का घोल होता है, ठीक है, नमक का घोल होता है जो प्यूरिफाइड होता है, ये नाक में स्प्रे किया जाता है। दोस्तों ये एक्चुअली करता क्या है कि ये बंद नाक को खोलता है। अगर नाक बंद है किसी भी व्यक्ति का, किसी भी महिला से पुरुष का, अगर नाक बंद है तो वहां पर उस ब्लॉक नॉइज को खोलने के लिए काम में लिया जाता है। देखिए अगर कोल्ड हुआ है किसी व्यक्ति को या हो चुका था तो वहां पर फिर हो सकता है कि कोल्ड के कारण नाक में कोई एलर्जी बन जाए, कोई एलर्जी वाले सिम्टम आ जाए, जिसके कारण नाक बंद रहती है, नाक से कंटिन्यूसली पानी आता है, या नाक के अंदर कोई कफ जम जाए, ठीक है, नाक की जो अं-, अंदर ही जो इनर लाइन होती है उस वो ब्लॉक कर देता है, उस पर स्वेलिंग वगैरह आ सकती है कोल्ड के कारण, कफ के कारण। तो वहां पर फिर दम सा घुटता है, व्यक्ति को सांस लेने में दिक्कत होती है, जकड़न महसूस होती है। तो कह सकते हैं आप जकड़न की प्रॉब्लम यानी कंजस्टेंट की प्रॉब्लम में दिया जाता है, नेजल कंजस्टेंट में दिया जाता है। दोस्तों ये जो नमक का घोल होता है ये इंस्टेंट काम करता है, तुरंत सूजन को कम करके नाक को खोलता है। अगर मुकस होगा उसको पतला करके बाहर निकाल देगा, ठीक है। तो बंद नाक को खोलने में इसका यूज किया जाता है। या कोई छींक आ रही है बार बार में, कोई एलर्जी हो गई है, खुजली चल रही है, नाक के अंदर जलन होती है, तो वहां पर भी ये काम कर देता है, ब्रीथिंग को ईजी बनाता है, जितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी काम करता है। बात करते हैं भाई कितनी देर तक हम स्प्रे कर सकते हैं, कितनी बार हम दिन में स्प्रे कर सकते हैं। तो देखिए अगर एडल्ट पर्सन है तो दिन में तीन से लेके पांच बार तक स्प्रे किया जा सकता है मैक्सिमम। वैसे तो तीन चार बार करने से भी बहुत ज्यादा होता है, लेकिन पांच बार भी कर सकते हैं। कोई बच्चा नौ दस साल का तो दिन में दो से तीन बार कर सकता है। दोस्तों दोनों नाकों में स्प्रे किया जाता है, इस, इस एंगल से स्प्रे किया जाता है, इस एंगल से, ठीक है। करने से पहले आपको जो ब्रीथिंग है वो डाउन करनी है, उसके बाद स्प्रे के साथ आपको अंदर लेना है, ठीक है। उसके बाद आप चाहे तो सर को नीचे करके कोई भी कॉटन से आप इसको ए, साफ कर सकते हैं, ठीक है। ज़्यादा अंदर तक भी नहीं जाना चाहिए, अगर चला भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एक बार नॉर्मल स्प्रे आपको करना है सिर्फ नाक के अंदर ही। उससे क्या होगा दोस्तों, उससे मॉइस्चराइजिंग हो जाएगा। जो इनर लाइन होती है वो मॉइस्चराइजिंग की तरह काम करती है, फिर ये मॉइस्चराइज करता है उस इनर लाइन को। उससे फिर क्या है कि जो भी कफ वगैरह होते हैं, जो भी एलर्जी वगैरह होती है वो खत्म हो जाती है, सूजन कम हो जाता है, जो अंदरी जो मांसपेशियां होती है वो सॉफ्ट हो जाती है, जिसके कारण फिर एयरवेज आसान हो जाता है व्यक्ति का। तो दोस्तों ये था संपूर्ण review i rinse nasal spray के बारे में। कमेंट बॉक्स से जरूर बताइएगा अगर कुछ भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं वीडियो में।